एक और बड़ी अपडेट, एविएशन सेक्टर में नौकरियों की भरमार, 1 लाख लोगों को मिलेगा रोजगार। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बताया कि एविएशन सेक्टर में तेजी से विकास हो रहा है। साल 2024 तक इस सेक्टर में बड़े पैमाने पर भर्तियाँ होंगी। ठीक है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय की ओर से आज यानी 8 अगस्त की देखिए अपडेट है, ये 8 अगस्त की अपडेट है, लेकिन आप लोगों तक आज पहुँच रही है ये। को संसदीय समिति के समक्ष रिपोर्ट पेश की गई। इस दौरान नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने बताया कि देश के एविएशन सेक्टर में आने वाले दो वर्षों में एक लाख से अधिक लोगों को रोजगार मिल सकता है। इसमें pilot, cabin crew, engineer, technician, airport staff, ground handling, cargo, retail, सुरक्षा, प्रशासनिक और सेल्फ स्टाफ के रूप में भर्तियाँ हो सकती हैं। नई भर्तियों को लेकर मंत्रालय की website civilisation dot G O V dot in पर जानकारी दी जा सकती है। लोकसभा में रखी गई रिपोर्ट के तहत नागरिक उड्डयन मंत्रालय के अधीन आने वाले विमानन और विमानकी निर्माण क्षेत्र में वर्तमान में ढाई लाख लोग कार्यरत हैं। मंत्रालय ने अनुमान लगाया है कि यह आंकड़ा साल 2024 तक साढ़े तीन लाख हो सकता है। ऐसे में एक लाख लोगों को प्रत्यक्ष रूप से नौकरी मिल सकती है। इसके लिए बड़े पैमाने पर भर्तियाँ होंगी, ठीक ना। तो इन पदों पर मिलेगी नौकरी। मंत्रालय ने कहा कि लगभग 50% प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष नौकरियाँ ब्लू कॉलर श्रमिकों जैसे कि लोडर, क्लीनर, ड्राइवर, हेल्पर आदि की होगी। साथ ही मंत्रालय के अनुसार आने वाले पाँच वर्षों में बढ़ रहे हवाई यात्रियों की संख्या को देखते हुए दस हज़ार और पायलटों की जरूरत होगी। केंद्रीय मंत्री सिंधिया ने दी इस बात की जानकारी। तो ये पूरी अपडेट एविएशन सेक्टर में नौकरी की डिमांड। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पिछले कुछ वर्षों में एविएशन, सिविल एविएशन सेक्टर का ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से हुआ है। इस वजह से इस सेक्टर में ट्रेंड प्रोफेशनल की जो मांग है वो बढ़ रही है। एविएशन इंडस्ट्री में pilot, aircraft maintenance engineer, cabin crew, ठीक है ना, और hostess, flight steward, cabin crew और ग्राउंड स्टाफ जैसे कई क्षेत्रों में नौकरी की जो डिमांड है वो हो रही है।